हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार से फिर हमारे YouTube channel S K online centre में। आज हम बात करने वाले हैं बिहार विद्यालय परीक्षा समिति यानी Bihar School Examination Board, जिसका ONLINE FORM निकल चुका है। इस फॉर्म को आप कैसे apply करेंगे, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, सब कुछ इस वीडियो में डिटेल से बताएंगे। तो चलिए बिना किसी तरीके शुरू करते हैं।
Subscribe our channel and don't forget to press the bell icon.
जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये इसका मेन साइट है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहां से इसके मेन साइट पे चले आएंगे। आने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा, जिसमें आपको लॉगिन का ऑप्शन दिखाई देगा। अगर आप पहले से इस फॉर्म को apply कर चुके हैं तो मोबाइल नंबर, पासवर्ड डाल के लॉगिन कर सकते हैं। अगर आप नए कैंडिडेट हैं, नए यूजर हैं, पहली बार इस फॉर्म को apply कर रहे हैं तो रजिस्ट्रेशन न्यू कैंडिडेट इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद सबसे पहले आप अपना नाम, नाम को कंफर्म करेंगे, ईमेल आईडी, उसके बाद मोबाइल नंबर, अपने तरफ से एक पासवर्ड क्रिएट करेंगे जो आप उसको याद रख पाएँ। इसके बाद रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे। ठीक है, जैसे ही हम रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया जाएगा। वो ओटीपी यहाँ से फिल करके फिर से रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे। जैसा ही हम रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे, आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो जाएगा। इसके बाद आप अपना मोबाइल नंबर और जो पाप-, जो आपने पासवर्ड क्रिएट किया वो यहाँ से फिल करेंगे। इसके बाद लॉगिन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम लॉगिन पर क्लिक करेंगे, आपके सामने कुछ इस तरह इंटरफेस आएगा, जिसमें आपको लिखा होगा, सभी अभ्यर्थियों को यह सूचित किया जाता है कि पेमेंट करने से पूर्व अपने भरे हुए फॉर्म को ध्यानपूर्वक जांच करें, यदि कोई त्रुटि है तो सुधार करने के पश्चात ही पेमेंट करें। ठीक है, यहाँ से ओके करेंगे। ओके करने के बाद किस क्लास के लिए आप apply करना चाहते हैं, जैसे क्लास 9 से 10 के लिए, 11 से 12 के लिए। ठीक है, इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे दिया हुआ है 9 से 10 और क्लास 11 से 12, यानी दोनों पेपर के लिए। जिस भी पेपर के लिए आप ऑनलाइन करना चाहते हैं इसको यहाँ से चूज कर सकते हैं। जैसे मैं 11 से 12 के लिए ऑनलाइन करना चाहता हूँ, ठीक है, इस पर क्लिक करेंगे हम। ठीक है, जैसे ही क्लिक करेंगे आपको यहाँ से पूछा जाएगा BSEB unique ID अगर आपके पास है आपको देना पड़ेगा। ठीक है, इसके बाद सिलेक्ट डिस्ट्रिक्ट, यहाँ से डिस्ट्रिक्ट देंगे, पटना, भागलपुर, सारण, सीवान, भोजपुर, जो भी आप देना चाहते हैं डिस्ट्रिक्ट यहाँ से चूज करेंगे। इसके बाद मीडियम एग्जामिनेशन हिंदी या इंग्लिश जो भी आपका है यहाँ से दे सकते हैं। देने के बाद आप अपने माता का नाम, माता का नाम को कंफर्म करेंगे, पिता का नाम, पिता का नाम को कंफर्म करेंगे, डेट ऑफ बर्थ यहाँ से देंगे, डेट ऑफ बर्थ को यहाँ से कंफर्म करेंगे। इसके बाद जैसे ही आप डेट ऑफ बर्थ को कंफर्म करेंगे, आपका जो कि कितने ईयर कितने एज के हो गए सब कुछ यहाँ पर आ जाएगा। जेंडर यहाँ से देंगे मेल या फीमेल जो भी आपका रहा हो। कैटेगरी ऑफ द कैंडिडेट, आपका कौन सा कैटेगरी है, जनरल, ईबीसी, एससी या एसटी, जो भी आपका रहा है वहाँ से दे सकते हैं। कंफर्म करेंगे कैटेगरी को अपने। ठीक है, इसके बाद नीचे आएंगे तो नेशनलिटी चूज करेंगे, क्या आप बिहार के निवासी हैं, अगर हैं तो यस करिए, जैसे मैं नहीं हूँ तो सीधे नो कर लूँगा, ठीक है। इसके बाद क्या आप जो कि विकलांग है, अगर हैं तो यस करिए और नो करिए। क्या आप एक सर्विसमैन हैं, अगर हैं तो यस करिए और नो करिए। इसके बाद नीचे आएंगे तो क्वालिफिकेशन इन्फॉर्मेशन में आपको पूछा जाएगा, सबसे पहले हाई स्कूल किस बोर्ड से पास किया है, किस स्कूल से पास किया है, रोल नंबर का कोड क्या था, रोल नंबर क्या था आपका, किस सन में आपने पास किया वो यहाँ से फिल करेंगे। ऑब्टेन मार्क कितना था, डिवीजन कौन सा था आपका, फर्स्ट सेकंड या थर्ड, परसेंटेज कितना था, इसको फाइल को अपलोड करेंगे यहाँ से। उसी प्रकार इंटरमीडिएट का डिटेल यहाँ से फिल करेंगे, किस बोर्ड से पास किया था, किस कॉलेज या स्कूल से पास किया था, रोल कोड आपका क्या था, रोल नंबर क्या था, किस सन में आपने पास किया इंटरमीडिएट, ऑब्टेन मार्क कितना था, डिवीजन आपका कौन कौन सा था, परसेंटेज कितना था। इसके बाद इंटरमीडिएट को सर्टिफिकेट को यहाँ से अपलोड करेंगे, ठीक है। ग्रेजुएशन किस यूनिवर्सिटी से पास किया था, किस कॉलेज से पास किया था, रोल कोड आपका क्या है, रोल नंबर आपका क्या है, ठीक है। इसके किस सन में आपने जो कि पास किया था वो यहाँ से फिल करेंगे। ऑब्टेन मार्क कितना था, डिवीजन कौन सा था आपका, कितना परसेंट था आपका ग्रेजुएशन में, उसको यहाँ से अपलोड करेंगे, ठीक है। इसके बाद ग्रेजुएशन का डिटेल उसी प्रकार अपलोड करेंगे, बीएड का भी डिटेल उसी प्रकार अपलोड करेंगे। इसके बाद इसके अलावा कुछ और डिटेल है, अदर डिटेल में फिल कर सकते हैं। इसके बाद नीचे आएंगे तो subject for test paper two for class eleven से ट्वेल्व सब्जेक्ट यहाँ से चूज करेंगे, किस सब्जेक्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं आप, हिंदी, उर्दू, इंग्लिश, संस्कृत, जिस भी सब्जेक्ट को चूज करना चाहते हैं इसको चूज कर सकते हैं। जैसे मैं हिंदी के अप्लाई करना चाहता हूँ इसको यहाँ से चूज करेंगे। इसके बाद बैंक का पूरा डिटेल यहाँ से फिल करेंगे। Candidate name as per bank account, आपके बैंक अकाउंट में आपका क्या नाम हो यहाँ से फिल करेंगे। ब्रांच देंगे, अकाउंट नंबर देंगे, आईएफएससी कोड देंगे। इसके बाद एड्रेस यहाँ से फिल करेंगे, जो भी आपका एड्रेस हो यहाँ से फिल कर लीजिएगा अच्छे से। इसके बाद डिस्ट्रिक्ट यहाँ से देंगे, स्टेट देंगे, पिन कोड देंगे। अगर आपका परमानेंट एड्रेस और आपका करस्पॉन्डिंग एड्रेस अगर आपका सेम है तो इसको टिक करिए, अलग अलग है तो अलग अलग फिल करिए। इसके बाद नीचे आएंगे हम, नीचे आने के बाद आधार डिक्लेरेशन इसको यहाँ से कंफर्म करेंगे, ठीक है। इसके बाद इसको पढ़ सकते हैं आधार को। इसके बाद नीचे आएंगे तो अपना पासपोर्ट साइज का फोटो यहाँ से अपलोड करेंगे। इस वाले सेक्शन पे जाके जहाँ भी अपने गैलरी में रखा होगा इसको अपलोड कर सकते हैं। सिग्नेचर अपलोड करेंगे यहाँ से। आपका पासपोर्ट साइज का फोटो बीस से सौ के बीच से अधिक नहीं होने चाहिए। सिग्नेचर आपका दस से पचास के बीच से अधिक नहीं होना चाहिए। इसके बाद नीचे आएंगे तो सेव पर क्लिक करेंगे। इसके बाद हम प्रीव्यू वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे, ठीक है। जैसे ही आप प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे आपका फॉर्म जो कि सबमिट हो जाएगा। सबमिट होने के बाद आप इसको अच्छे से चेक कर लेंगे कि आपके द्वारा जो भी डिटेल है वो सब कुछ सही है। अगर कुछ गलत लगता है तो वहाँ पर एडिट का ऑप्शन दिखाई देगा, आप एडिट पर जाके इसको एडिट कर सकते हैं। इसके बाद फाइनल इसको पेमेंट करेंगे, ठीक है। तो चलिए इसको पेमेंट कर लेते हैं। प्रीव्यू अपना चेक कर लीजिएगा। पेमेंट करने के बाद चाहे तो आप वहीं से इसका प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। अगर प्रिंट आउट नहीं निकाल पाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं, फिर से आप अपना मोबाइल नंबर, पासवर्ड यहाँ से लॉगिन करके फ्यूचर रेफरेंस के लिए, फ्यूचर यूज के लिए आप अपना जो कि प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। तो आपने देखा किस तरह से हमने Bihar School Examination Board के लिए ऑनलाइन आवेदन किया, स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी आपको प्रोवाइड की। तो आशा है ये वीडियो आप सबको पसंद आया होगा, तो लाइक करिए, कमेंट करिए और ऐसे ही इन्फॉर्मेशन वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। जय हिंद दोस्तों।